यह पानी बहुत तेज गिरेगा और यहां पर देख लिए कि ज्यादा दिक्कात आती है हम लोग खटिया के सहारे यह खटिया लगा तरह से बैठें और यह देखें पापा हमारे चुपे हुए हैं यह पान छोड़ के हम लोग किसानी में उतार आए हैं सब देखिए सब नौक आपको इस साइड में नहीं दिखेगा और अभी आप जो इतनी ग्रिंस देख रहे हैं मेरे आगे पीछे सारी चीज़े तो इस समय मैं हूं खेट पे अब आपको मैं पीछे दिखाता हूं कि कितना अच्छा मौसम लग और मौसम के साथ में आपको दिखाऊंगा लौकी तुंभार की यहां पर वान टू यह रहा 3 पहुरी तुने पर यहां पे 45 और यह गुच्छों में यहां पर यह थी बासगे की या विट्व करेगा और चानल जब्सक्राइब करेगा क्योंकि पीछे मौसम आ रहा है और हो सकता है कि मैं भीग भीचा हूँ तो उसके गरने वाली बात नहीं है बस मैं लौकी आपको दिखाना चाहता हूँ और आगे चल रहा हूँ आप लौकी देखो यह देखे यह लौकी है और कैसी लग रही है लौकी प्लीज बताईगा कमेंट बॉक में चरूर से तो मुझे दिजे ज्याजत और आपको भी मिलवाते हैं कुछ किसानों से यहां पर जो हैं जो काम कर रहे हैं या जो भी है इस वीडियो में मैं एड़ कर दूँगा क्योंकि मैंने हमारे अंकल जी हैं और यह हमारे पापा है और यह देखे दोनों की महनत इस हि हुए अभी सब काम चल रहा है इसको लौकी लटकाना है देखे कितनी अच्छी लगी है क्यों अंकल जी बताइए हम लोग करना है ना नौकरी छोड़ करके एक दिम जैसे लौकी से बढ़ रही है वैसे मूच जिस हिसाब से बढ़ी है उस हिसाब से ऐसे लंबी लंबी लौ की होगी तो कुछ तोड़े भी है कि अभी तूटना स्टार्ट नहीं हुए तूटी है पचास लौकी तूटी है और यह देखे कितना सुंदर लग रहा है यहां पर चारो तरह खेत कितना साफ किया गया यहां पर कितना महनत का गाम है यहां पर देखे एक भी यहां पर आप गजब बहुत महनत किसान बहुत महनत करते हैं लगिन वह दो दो रुपए में लौकी खरीदने वाले वह नहीं जानते हैं बाकि महनत तो लगती है अरे कोई दिकत नहीं है फोटो आप स्टार्ट हो रहा है और पानी बहुत तेज आ गया है को दिखा रहा हूं चारो तब नच जाना जाके कि आपको लौकी कैसी लग रही है और चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब करेगा और यह देखिए लौकी कितनी संदर संदर लौकी है यहां पर और यह मेरे पापा वो लौकी काटके जा रहे हैं यह देखिए यह लटकी हुई है यहां पर दो लौकी और ये लोकी है कितनी सारी बॉटल गार्ड है वहाँ वाली तो आपको दिखा दी ये वाली किस तरह से खेतों में लगती है लटक माध्यम से इस बार हम लोग ने किया है तो जो भी है अभी सुरवात है और ये चारो तरफ आपको लोकी ही दिखेगी यहाँ पर और ये यहाँ पर भरा जा रहा है इसमें अब मौसम काफी ज़्यादा सुहावना पारिस कभी भी हो सकती है चिडिया उडरी उपर आस्मान में तो ये देखिए अब पानी स्टार्ट भी हो गया तो हम लोग फिर से भीगने वाले हैं हम लोग पानी में अभी खट्या की नीचे एक देम से बैठे हुए हैं अब बैठे क्या है छुपे हुए हैं आप हम दिखा रहे हैं खट और हेलमत लगा करके पानी चारो तरफ से इतना तेज हो गया है कि क्या व्लॉग में बताया था कि यह पानी बहुत तेज गिरेगा और यहां पर देख लिए कि ज्यादा दिक्कात आती है हम लोग खटिया के साहरे यह खटिया लगा तरह से बैठे हैं और यह देखे पापा हमारे चुपए हुआ है यह पानी में भीग रहे हैं हम लोग भी अब पीछे पूरा भीग चुकाए गई यह पूरा भीग गया है अब पानी इतना बारिस हो रही है कितना डिफिकल्ट होता है खेती गलना देखिए कैसे कैसे बचना पड़ता है मौके पर फोन मिल गया इसलिए मैंने रिकार्डिंग भी और यहां पर देख पा रहे हैं तो वह साइच चीज़े तो आपको पता चलेगा कि कितने मैनस से खेती होती है यह खेती देखिए कितने साप सुत्री है काफी अच्छे जरंग सकी गई है यहां पर ठीक है तो दीजी आतुल को जाजत मिलते हैं नेक्स ब्रॉग में तब तक लिए खुटबाग